Hello and welcome back to the insight. और आज हम बात करने वाले हैं JHARKHAND VIDHAN SABHA चुनाव के बारे में। तो यहाँ इसकी जो चुनाव होने वाले वो दो फेज़ में होने वाले हैं। तेरह नवंबर और बीस नवंबर को ये फेज़ में आपका होने वाला है ये चुनाव। तो इसकी कुछ जानकारी हम लेंगे जो इंपॉर्टेंट होने वाली है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो इसमें कुल जो सीट्स हैं वो इक्यासी हैं, या वह JHARKHAND विधानसभा में जो सीट्स हैं वो इक्यासी हैं, जिसमें सामान्य के लिए चौवालीस और एस टी के लिए, जी हाँ एस टी के लिए जो है सीट जो है अट्ठाईस दी गई है। और वहीं बात करें तो SSC के लिए नौ सीट रिजर्व हैं यहाँ की बात करें तो। और कुछ बात करें तो यहाँ अगर आप देखें तो कुल मतदाता जो है यहाँ पे वो दो पॉइंट छह करोड़ है, मतलब दो पॉइंट छः करोड़ यहाँ मतदाता है टोटल, जिसमें पुरुष की अगर आकलन करें तो एक पॉइंट तीन करोड़ पुरुष मतदाता है और महिला एक पॉइंट दो नौ करोड़। तो युवा मतदाता बीस से पच्चीस वर्ष के जो है वो छियासठ लाख के बीच आते हैं और पहली बार मतदाता जो है ग्यारह लाख देंगे इस बार इस बार नए मतदाता जो देंगे, नए वोटर आईडी जिनका रजिस्टर हुआ है। पचासी वर्ष से अधिक उम्र के मतदाता हैं जो उनकी भी संख्या एक दशमलव चौदह लाख है। नौ साल से अधिक उम्र के मतदाता है जो सौ साल से अधिक हैं, सौ साल से, वो है सत्रह हज़ार के आसपास। तो कुल मतदाता केंद्र जो बनाए गए हैं उनतीस हज़ार पाँच सौ बासठ ये बनाए गए हैं। वही अगर बात करें तो शहरी मतदाता केंद्र जो बने हैं वो पाँच हज़ार बयालीस बने हैं और ग्रामीण मतदाता सेंटर जो है केंद्र वो बने हैं आपके चौबीस हज़ार पाँच सौ बीस। महिला संचालित मत, मत, मतदान केंद्र भी बनाए गए हैं महिलाओं के लिए स्पेशली, जिसमें एक हज़ार दो सौ इकहत्तर है। और युवा संचालित मतदान केंद्र भी बनाए गए हैं जिस एक सौ उनतालीस दान मतदान केंद्र बनाए गए हैं। तो ये थी JHARKHAND VIDHAN SABHA election दो हज़ार चौबीस की मैं बात कर रहा हूँ, दो हज़ार चौबीस की ये बात हो रही है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपको इनकी जानकारी होनी चाहिए। आप झारखंड के किस ज़िले से आते हैं और आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।